Hi everyone, welcome again. Today we are going to learn one more important trick on profit and loss, and this is trick number 11. So it is profit and loss part 11. तो चलिए देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स, समझते हैं ये है क्या ट्रिक और किस ढंग के सवालों पे लागू होगी। तो हम देखते हैं कई बार हमें दो बार प्रॉफिट या मतलब दो बार प्रॉफिट या दो बार लॉस दिया होता है, या एक बार प्रॉफिट एक बार लॉस दिया होता है, और अंतर बता दिया जाता है कि अगर ऐसा हो तो कितने रुपए का अंतर आएगा। तो उसी ढंग का ये सवाल ये सवाल है और उसी में ये ट्रिक लगानी होगी हमें, ताकि हम इन एक डेढ़ दो मिनट में आने वाले आंसर को कुछ सेकंड के अंदर कर सकें, कुछ सेकंड के अंदर दे सकें, जो कि SSC और बैंकिंग में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है और बाकी लोगों के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि टाइम बचाना ज़रूरी है और कॉन्फिडेंस बिल्ड करना भी ज़रूरी होता है। तो चलिए देखते हैं एक सवाल हम। एक सवाल ये कहता है, एक दुकानदार किसी किताब को पाँच प्रतिशत हानि पर बेचता है, पाँच प्रतिशत हानि पर, ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। यदि वह इस किताब को दस प्रतिशत लाभ पर बेचे, दूसरी बार उसको लाभ हो रहा है, लाभ पर बेचे तो साठ रुपये अधिक मिलेंगे उसको, साठ रुपये अधिक मिलेंगे। तो हमें तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे मिले हैं। पहली बार उसको लॉस हुआ, दूसरी बार अगर वो बेचना चाहे तो उसको प्रॉफिट होगा, और तीसरी बार में उसने हमें दोनों का अंतर भी बता दिया। तो फिर पूछ लिया उसने किताब का क्रय मूल्य क्या है। तो यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हम देखने जा रहे हैं वो ये है कि हम हमेशा सीपी को, एक तो क्रय मूल्य को हंड्रेड परसेंट मानते हैं, ठीक है, और फिर उसके बाद क्या करते हैं, PROFIT AND LOSS का अंतर निकाल लेते हैं। जो भी प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है, दोनों बार हो सकता है प्रॉफिट हुआ हो, दोनों बार हो सकता है लॉस हुआ हो, या ये भी हो सकता है एक बार प्रॉफिट हुआ हो पहले और दूसरी बार वो लॉस दिखा रहा हो। तो ये तीन तरह की कंडीशन यहाँ पे मिलती है, तो उन दोनों का अंतर निकाल लेते हैं हम। ये अंतर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद एक फार्मूला है हमारे पास जिसे हम लिखेंगे और दो तीन प्रैक्टिस करने के बाद वो हमें हमेशा के लिए याद हो जाएगा। दो तीन बार जब हम दो तीन सवाल इस पर प्रैक्टिस कर लेंगे तो फार्मूला क्या है, difference in percentage profit and loss. जो परसेंटेज PROFIT AND LOSS हमें यहाँ दिया है, जैसे इस सवाल में पाँच परसेंट और दस परसेंट दिया है, तो इन दोनों का डिफरेंस निकाल लेंगे, ठीक है। अब हम ये सवाल करते करते सीख जाएंगे कि हम डिफरेंस के लिए शॉर्टकट क्या इस्तेमाल करेंगे। वो भी एक ट्रिक है जो वीडियो के लास्ट में आपको पता चलेगी, तो वीडियो लास्ट तक आप देखना मत भूलना। एक ट्रिक इसमें बाद में पता चलेगी, दो तीन प्रैक्टिस पहले हम कर लें। तो चलिए देखते हैं फिर क्या करते हैं हम। इसने हमने ये फार्मूला लिया और दोनों का अंतर हमने निकाल लिया PROFIT AND LOSS का, जो हमें हो रहा है बारी बारी से, एक बार प्रॉफिट एक बार लॉस हो सकता है, या दोनों बार प्रॉफिट हो सकता है, या दोनों बार लॉस हो सकता है। उसके बाद जो हमारा सीपी है, सीपी हमारा नोन है, हमें पता नहीं है हमारा क्रय मूल्य क्या है। सीपी को हमने क्रय मूल्य कहा है, जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं उनके लिए मैं बता दे रहा हूँ।
और नीचे हम हमेशा हंड्रेड रखेंगे और इज इक्वल टू कर देंगे डिफरेंस इन रुपीज़। जैसे यहाँ पे डिफरेंस इन रुपीज़ कितना दिया हुआ है, सिक्सटी दिया है, तो सिक्सटी को हम लास्ट में लिख देंगे। हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए हम इस फॉर्मूले के नीचे लिख देते हैं आपके लिए। अंतर निकालना है दोनों को, प्रॉफिट या लॉस का जो भी हुआ है वहाँ पे, उन दोनों का अंतर निकाल लेंगे हम, बटे सौ कर देंगे, इंटू क्रय मूल्य इज इक्वल टू अंतर रुपयों में। क्लियर। तो चलिए हम इस सवाल का सॉल्यूशन देख लेते हैं। हमें इसने कहा है कि पहले उसे हानि हुई है, जब किसी किताब को बेचता है तो पाँच प्रतिशत हानि पर बेचता है पहले। यदि वह इस किताब को दस प्रतिशत लाभ पर बेचे, यानी कि पहले हानि हुई है और दूसरी बार हुआ है लाभ, ठीक है, तो हमने पहले हानि और दूसरी बार लाभ, एक बार प्रॉफिट एक बार लॉस हो रहा है, तो हम कैसे निकालेंगे इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों को ऐड कर देंगे। एक बार प्रॉफिट एक बार लॉस हुआ है तो दोनों को ऐड कर देंगे, तो ये हमारा पंद्रह परसेंट का दोनों का अंतर निकल आएगा। हमेशा याद रखना, जब एक बार प्रॉफिट एक बार लॉस हो तो दोनों को ऐड करते हैं। ये हमारा एक पॉइंट है जो आपको नोट करना पड़ेगा। फिर अंतर रुपयों में हमें कितना दिया है, सिक्सटी दिया है, तो अब हम इस फॉर्मूले में सीधे इस वैल्यू को प्लेस कर देंगे और विद इन सेकेंड आपका आंसर आ जाएगा। चलिए वैल्यू प्लेस करते हैं। हमें दिया है हुआ है अंतर, दोनों का अंतर जो कि हमने ये निकाल लिया है, तो हमने यहाँ पे पंद्रह लिख दिया है, अपॉन नीचे इसके क्या आ जाएगा, हंड्रेड आता है हमेशा, तो हमने हंड्रेड लिख दिया। इंटू सी पी हमें पता नहीं है तो C P as it is रहेगा। उसके बाद हमें डिफरेंस इन रुपीज़ दिया है, रुपयों में अंतर सिक्सटी दिया है, तो हमने सिक्सटी लिख दिया। अब हमने करना कुछ नहीं है, सीधे कट कर दिए जो कट रहा है। फिफ्टीन का टेबल यहाँ पे चार बार जाएगा तो फोर ज़ा हो गया। अब हमने क्या करना है, सी पी निकाल लीजिए। C P is equal to four के साथ हंड्रेड चला जाएगा, फोर इंटू हंड्रेड, आंसर कितना हो गया, फोर हंड्रेड। तो यही हमारा आंसर है जो हमें चाहिए था। तो हमने कुछ नहीं करना, सीधे ये डिफरेंस देखना है कितना आ रहा है। एक बार प्रॉफिट एक बार लॉस होगा तो इन दोनों को ऐड करके आंख बंद करके ऐड कर देंगे। और यहाँ पंद्रह आ गया है, पंद्रह की वैल्यू प्लेस करिए यहाँ पे सूत्र में, फॉर्मूले में, और अपना सी पी निकाल लीजिए। तो आंसर विद इन दो तीन सेकेंड आ जाएगा। अगर आप चार पाँच सवालों पर प्रैक्टिस कर लेंगे तो विदाउट पेन आपका आंसर आएगा। एक और सवाल देखते हैं। देखिए सवाल क्या कहता है, एग्जाम्पल नंबर टू, सुरेश ने एक घड़ी दस प्रतिशत हानि पर बेच दी। यदि वह इस घड़ी को पच्चीस प्रतिशत लाभ पर बेचता तो उसे एक सौ चालीस रुपये अधिक मिलते। एक बार हानि हो गई, दूसरी बार प्रॉफिट हुआ है, पहली बार लॉस दूसरी बार प्रॉफिट। तो लॉस और प्रॉफिट के केस में जब परसेंटेज का डिफरेंस निकालेंगे हम तो हम दोनों को ऐड करके निकालते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। यदि वह इस घड़ी को चालीस रुपये सॉरी यदि वह इस घड़ी को पच्चीस प्रतिशत लाभ पर बेचता तो उसे एक सौ चालीस रुपये अधिक मिलते। घड़ी का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए।
तो हमें पता है रुपयों में अंतर हमें 140 दिया है और परसेंटेज का अंतर हमने दोनों को प्लस कर दिया है, क्योंकि एक बार प्रॉफिट एक बार लॉस हुआ, तो ऐसे केस में हमेशा हम दोनों को ऐड करते हैं, तो ये 35 आ गया हमारा। उसके बाद फार्मूला हमारे पास है, फार्मूले में वैल्यू प्लेस कर दीजिए, आंसर आपका आ जाएगा। चलिए वैल्यू प्लेस करते हैं। ये क्या है अंतर दोनों का, ये अंतर हमारे पास 35 है, 35 रख दीजिए, अपॉन 100 रख दीजिए, इंटू सी पी, वैल्यू पता नहीं है, एज इट इज़ रख देंगे। अंतर रुपयों में हमें कितना दिया हुआ है, एक सौ चालीस, वन हंड्रेड फोर्टी। कट कर दीजिए, 35 से वन ज़ा और 35 फोर ज़ा जाता है, 35 फोर ज़ा होता है। तो C P is equal to four into hundred, चार सौ रुपये। ये हमारा आंसर आ गया। तो कितने सेकंड लगे आंसर आने में? हार्डली चार छः सेकंड। विदाउट पेन करोगे और एक दो सेकंड के अंदर आंसर आने लगेगा। एक और एग्जाम्पल देखते हैं इसी ढंग का। एक पुस्तक विक्रेता ने एक पुस्तक को पंद्रह प्रतिशत हानि पर बेचा। ठीक है, हानि हो गई, हमने नोट कर लिया। ये ज़रूर नोट करते रहना आप कब हानि हो रही, कब फ़ायदा हो रहा है, लाभ हो रहा है। यदि वह इस पुस्तक को पंद्रह सॉरी पाँच प्रतिशत हानि पर बेचता, दोनों बार हानि हो गई अब की बार, तो उसे एक सौ पचास रुपये अधिक मिलते। पहले पंद्रह प्रतिशत हानि, दूसरी बात पाँच प्रतिशत हानि, ये नोट कर लेना, दोनों बार हानि हुई तो उसे एक सौ पचास रुपये अधिक मिलते हैं। किताब का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। देखिए दोनों बार हानि हो गई तो हम अंतर कैसे निकालेंगे, हानि का अंतर यहाँ पर निकालने के लिए परसेंटेज का अंतर दोनों को घटा देंगे, तो पंद्रह माइनस पाँच इज इक्वल टू दस प्रतिशत। ठीक है, वैल्यू सूत्र हमें पता है, सूत्र में आप वैल्यू रखिए फट से ये और आंसर करिए। तो हमें ये मिल गया है दस, ये वाला अंतर दस हो गया हमारे पास, upon hundred into C P, C P हमारा नोन है, इज इक्वल टू अंतर रुपयों में एक सौ पचास दिया गया है हमें, तो एक सौ पचास हमने रख दिया। कट करिए फटाफट, एक जीरो से एक जीरो ये खत्म हो गया, दस इधर चला जाएगा, तो हमारे पास C P is equal to एक सौ पचास, एक जीरो और बढ़ा दिए, पंद्रह सौ रुपये, ये हमारा आंसर आ गया फटाफट। ठीक है, तो कितनी आसानी से हम कितने बड़े बड़े सवालों को निपटा ले रहे हैं। अगला एग्जाम्पल देखिए, एक किसान को चौदह प्रतिशत, एक किसान ने एक गाय को चौदह प्रतिशत लाभ पर बेचा, लाभ हो गया, हमने नोट कर लिया। यदि वह उस गाय को छब्बीस प्रतिशत लाभ पर बेचता, दोनों बार लाभ हो रहा है, तो उसे सत्रह सौ अट्ठाईस रुपये अधिक मिलते। तो किसान ने गाय को कितने रुपये में खरीदा था? अब हमें यह बताना है किसान ने गाय को कितने रुपये में खरीदा था, यानी कि उसका क्रय मूल्य है, उसका सीपी निकालना है। तो सॉल्यूशन हम देखेंगे, वही पुराना तरीका दिया है हमें, चौदह प्रतिशत लाभ पहली बार में हुआ, दूसरी बार में उसे छब्बीस प्रतिशत लाभ होने वाला था।
और रुपयों का अंतर भी हमें दे दिया। तो हमें इस लाभ को के अंतर को कैसे निकालना है, परसेंटेज के अंतर को दोनों बार चूंकि एक जैसा हो रहा है, लाभ लाभ हो रहा है तो माइनस कर देंगे। तो 26 माइनस चौदह इज इक्वल टू बारह, बारह परसेंट का ये डिफरेंस हमें मिल गया। अब हम इसको सूत्र में रख देते हैं, जो हमारा सूत्र पुराना है वही। तो बारह upon hundred into C P is equal to अंतर रुपयों में कितना है, सत्रह सौ अट्ठाईस। तो हमने सत्रह सौ अट्ठाईस लिख दिया है। अब हम इसको कट कर देते हैं, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व और ट्वेल्व से इसको काटेंगे तो वन फोर्टी फोर हो जाएगा ये। तो अब आगे चलते हैं थोड़ा सा, C P is equal to इसको इससे मल्टीप्लाई कर दी और कुछ बचा ही नहीं है, one four zero one four four zero zero, चौदह हज़ार चार सौ रुपये में उसने उसको ख़रीदा था। ये हमारा सी पी बना। तो हमने फट से विद इन सेकेंड ये आंसर कर दिए हैं। कुछ सेकंड में हमारे आंसर आ जाते हैं, चार पाँच सेकंड में। ऐसा अगर आप लिख के करोगे तो चार पाँच सेकंड में आ जाएगा आंसर, लेकिन आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी तो आप विदाउट राइटिंग ये बहुत थोड़ा सा लिख करके भी अपना काम चला लेंगे। तो उस केस में आपको दो तीन सेकंड का टाइम लगेगा, जो कि हमारा उद्देश्य है। तो चलिए देखते हैं, हमने जो बताया था आपको कि अगर प्रतिशत का अंतर निकालना हो तो उसके लिए हमने शॉर्टकट क्या इस्तेमाल किया। अगर एक बार प्रॉफिट एक बार लॉस हो रहा है तो हम दोनों को प्लस कर देंगे, यदि दोनों बार प्रॉफिट हो रहा है तो हम दोनों को माइनस करेंगे, यदि दोनों बार लॉस है तब भी दोनों को माइनस करेंगे। तो हमने इसको यहाँ लिख के भी आपको बता दिया। यदि दोनों बार लाभ या दोनों बार हानि हो तो दोनों को घटा देते हैं। जैसे पंद्रह प्रतिशत हानि हुई है और उसके बाद पच्चीस प्रतिशत हानि हो रही है तो दोनों को घटा करके अंतर निकाल लिया, दस परसेंट आ गया। ठीक है, दूसरी कंडीशन क्या है, यदि एक बार हानि और दूसरी बार लाभ हो तो प्रतिशत अंतर कैसे निकालते हैं, हम दोनों को जोड़कर निकालते हैं। जैसे दस प्रतिशत हानि और पंद्रह प्रतिशत का लाभ, तो अंतर हमारा कितना आ गया, दस प्लस पंद्रह पच्चीस। तो ये हमारा हमने लिख कर भी इस चीज़ को बता दिया, सवाल में तो हमने आपको बार बार बताया ही बताया है। तो देखते रहिए हमारे video. Thank you, keep watching, keep learning, have a nice day, thank you very much.